पंचायत चुनाव पर अब आगे क्या? सुप्रीम कोर्ट के निर्देश से गरमाई बहस। नए निर्देश पर कांग्रेस बीजेपी फिर आमने सामने। निर्वाचन आयोग के पाले में गेंद। लगता है MadhyaPradesh Panchayatchunav की तारीखें अब नियमों में उलझ गई हैं। 17 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट के निर्देश को देखकर यही सियासी अनुमान लगाए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य चुनाव आयोग से कहा कि कानून के दायरे में ही रहकर चुनाव करवाएँ। ओबीसी के लिए निर्धारित सीटों को सामान्य सीटों में तब्दील करने की अधिसूचना जारी करने को भी कहा गया है। मतलब ओबीसी के लिए आरक्षित सीटों को सामान्य सीट मानते हुए चुनाव कराने को कहा गया है। जबलपुर हाईकोर्ट में याचिका पर अर्जेंट हियरिंग न होने के बाद याचिकाकर्ताओं ने 16 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट में प्रकरण लगाया था। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की बेंच ने इसे स्वीकार करते हुए शुक्रवार को सुनवाई की तारीख तय की थी। अब सुप्रीम निर्देश के बाद राज्य चुनाव आयोग के पाले में गेंद है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश को कांग्रेस और बीजेपी अपने अपने चश्मे से देख रही है।
चुनाव अगर संविधान के हिसाब से नहीं है तो उसको रद्द करें और ये निर्णय राज्य निर्वाचन आयोग स्वयं ले। सुप्रीम कोर्ट की ये टिप्पणी इस बात का प्रतीक है, ये जीत बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के संविधान की जीत है। ये जीत मध्य प्रदेश के उन लाखों उम्मीदवारों की जीत है जो दो साल से अपनी उम्मीदवारी की उम्मीद लगा के बैठे थे।
राज्य निर्वाचन आयोग पर जिम्मेवारी सौंपी गई है माननीय उच्चतम न्यायालय के द्वारा। उनके आदेश, उसके उसके माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेश का सम्मान तो सभी करेंगे, करते ही हैं, पर जो राज्य निर्वाचन आयोग है वह भी एक संवैधानिक संस्था है। उसने पहले जो तारीखें दी हैं निश्चित रूप से वो संविधान सम्मत होंगी और जो माननीय उच्चतम न्यायालय ने निर्देश दिए हैं उसका पालन करेगा राज्य निर्वाचन आयोग। प्राइमा फेसी समझ में आ रहा है कि उच्चतम न्यायालय ने सभी पहलुओं पर विचार करते हुए ही राज्य निर्वाचन आयोग पर पुनः यह जिम्मेवारी सौंपी है।
पंचायत चुनाव में आगे और क्या होगा, इस पर जहाँ बहस गरमाई हुई है, तो वहीं पार्टियों की अपनी अपनी तैयारी भी जारी है। बीजेपी कार्यालय में बैठक बुलाकर मंथन किया गया, तो उधर कमलनाथ और नकुलनाथ छिंदवाड़ा दौरे पर हैं। वैसे सवाल तो ये भी पूछा जा रहा है कि क्या पंचायत चुनाव खटाई में पड़ सकता है? क्या सब कुछ नए सिरे से होगा?
नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी और हमारा आज का मुद्दा है नियमों में उलझा पंचायत। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब राज्य निर्वाचन आयोग ने भी बैठक बुलाई है। कोर्ट ने पंचायत चुनाव को लेकर साफ कहा है कि कानून के दायरे में ही चुनाव हो, ओबीसी सीट को जनरल मानकर चुनाव कराया जाए, इसके लिए फिर से अधिसूचना भी जारी की जाए। आज हम सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद लोगों के बीच जो बहस गरमाई है उसी पर बात करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर इसका क्या आशय निकाला जाए। मेरे साथ तीन मेहमान जुड़ रहे हैं, उन मेहमानों से आपको परिचय करा दूं। डॉक्टर हितेश वाजपेयी हैं, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, सर आपका बहुत स्वागत है। जेपी धनोपिया साहब है, वरिष्ठ कांग्रेस नेता और कानून के जानकार भी हैं आप, आपका भी बहुत स्वागत है। दिनेश गुप्ता जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, सर आपका भी बहुत स्वागत है।
नमस्कार सर।
सबसे पहले दिनेश सर, आपसे ही मैं समझना चाहूँगा इस मुद्दे को कि लगातार हम देख रहे हैं पंचायत चुनाव को लेकर दलीलें दी जा रही थी, पहले ग्वालियर हाई कोर्ट, फिर जबलपुर और अब फिर सुप्रीम कोर्ट। अब अब जो गेंद है वो निर्वाचन, राज्य निर्वाचन आयोग के पाले में है, तो क्या ये माना जाए कि कुछ तारीख बदलेंगी या वैसा ही कुछ दिखाई देगा?
ये जो सुप्रीम कोर्ट के जो भी निर्देश हैं आज के याचिका के मामले में, वो बहुत स्पष्ट है कि ओबीसी का जो रिजर्वेशन है वो आप कन्वर्ट करके जनरल में कर दीजिए। तो इससे बड़ा जो है परिवर्तन आप देखिए कि, कि जो चुनाव की सी, जो सीटें हैं, पंच सरपंच या जो भी आगे प्रत्यक्ष चुनाव है उन पर पड़ना है, क्योंकि ये मामूली निर्णय नहीं कह सकते हम, क्योंकि उन्होंने महाराष्ट्र में भी इसी तरह का निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने लिया था और वो जो गवली केस में ओबीसी आरक्षण को लेकर जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पहले भी डिसीजन दे चुका है, तो उसी को आधार उन्होंने बनाया है। और ये जो है इस पर आप चुनाव प्रक्रिया रोकते हैं नहीं रोकते, ये आपकी जो है इच्छा से चुनाव आयोग का जो खुद का निर्णय है उसको क्या निर्णय करता है, लेकिन इसके जो असर है आप नहीं रोकते हैं तो भी फिर एक जो है आपको फिर वापस सुप्रीम कोर्ट में खड़े होंगे याचिकाकर्ता की सब ये इस पर उन्होंने जनरल में कन्वर्ट नहीं की, और जनरल में कन्वर्ट करते कर देते हैं तो भी एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा होगा, क्योंकि ओबीसी का रिजर्वेशन यदि ग्राम पंचायत स्तर पर नहीं, आप देखिए कि उन्होंने ये जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो अर्बन बॉडीज़ हैं उन पर भी यही स्थिति होगी उसकी, क्योंकि ये इस पर पूरे कहीं भी देश में जब इस तरह के चुनाव ओबीसी का रिजर्वेशन जहां होगा उस पर इसका ये व्यापक असर पड़ना है।
जी
तो इस फैसले को महाराष्ट्र के बाद ये जो दूसरा फैसला आया तो हम इसे बड़े सामान्य ढंग से नहीं देख सकते, केवल एक राज्य में नहीं देख सकते, ये इसका देशव्यापी असर होना है इनका।
जी जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। धनोपिया साहब भी मेरे साथ जुड़े। धनोपिया जी, आ, आपके व्यक्ति कह रहे थे कि इसे जीत माने संवैधानिक तरीके से। अब जीत हार का फैसला तो खैर कल होगा जब निर्वाचन आयोग इसमें आगे क्या निर्णय लेता है, पर क्या ये माना जाए जिस ओबीसी जिस ओबीसी को लेकर चर्चाएं चलती रही है, अब ये कांग्रेस के लिए भारी हो जाए?
नहीं नहीं, अभी मनोज जी सबसे पहले मैं आपकी भ्रांति दूर कर दूं, हमारे आदमी नहीं कर रहे, हमारे कोई आदमी आदमी नहीं है।
जी।
कांग्रेस पार्टी इसमें कहीं पे ही पार्टी ना थी ना है ना होगी। वो अपने व्यक्तिगत निजी तौर पे अपनी कार्रवाई कर रहे हैं और चल रहा है। मैं तो इतना ही कहूंगा, इसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि गए थे हरि भजन को ऑर्डर लगे कपास, क्या हुआ क्या हो गया है।
हम्म।
अगर आज ये पेशी नहीं हो रही होती तो ओबीसी का जो मामला था वो तो अब चल ही रहा था ना अपनी जगह पे। आज कोई कहीं अलग से तो कुछ था नहीं कि कोई न्यायालय ने त्रुटि कर दी थी या सुधार ली, ऐसा भी नहीं था। अगर ये आज स्पेशल लीव पिटीशन नहीं हुई होती तो आज ये निर्णय थोड़ी आता, और निर्णय तो हुआ ही नहीं। अभी चुनाव रुकेंगे नहीं रुकेंगे इसका कोई निर्णय है ही नहीं।
हम्म।
उन्होंने तो ये कह दिया अरे ये महाराष्ट्र से जोड़ दिया गया है, जो जाफर साहब की जो याचिका थी वो महाराष्ट्र कर्नाटक से जोड़ दी और उसमें ये आर्डर था कि उसको ओबीसी को रोका गया था, अभी रोक दीजिएगा। ये कुछ ना कुछ निर्णय हुआ है, माननीय न्यायालय ने निर्णय दिया है, अपने स्तर पर सही दिया है, मैं इसकी कोई वो नहीं कर सकता, लेकिन मेरे तो समझ के बाहर है कि आखिर हुआ क्या और इसकी परिस्थिति क्या है और क्यों बनी, क्योंकि हालात वो नहीं थे जो हालात आज सामने आए।
हम्म।
अगर आज हेयरिंग नहीं हुई होती, कल्पना करिए तो क्या स्थिति आती क्या? आज ओबीसी के मामले में ये ओबीसी का जो है ये संविधान है, पार्लियामेंट एक्ट है, पंचायत एक्ट में अधिनियम में है, नगर पालिका अधिनियम में है कि किस किस को रिजर्वेशन दिया जाएगा, तो एक्ट तो बदला नहीं है ना अभी। तो आखिर ये जो मामला था महाराष्ट्र का अलग था, यहाँ का अलग था, लेकिन यहाँ तो जोड़ दिया गया और आज हो गया।
जी।
कांग्रेस पार्टी इस बात को एक गंभीरता से लेती है कि निश्चित रूप से माननीय न्यायालय ने जो निर्णय दिया है सोच समझ के दिया होगा, जो इसके परिणाम होंगे, परिस्थितियां होंगी देखेंगे, लेकिन कांग्रेस पार्टी ना इसकी हाँ में है ना इसकी ना में है।
हाँ में हाँ ना में ना, ये तो सुनाई देता है विधानसभा की कार्रवाई में या लोकसभा की कार्रवाई में।
हम कांग्रेस पार्टी के जिम्मेदार व्यक्ति के नाते, चूंकि मैं चुनाव आयोग कार्यों का प्रभारी हूं, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कांग्रेस पार्टी इससे पहले भी पार्टी नहीं थी, आज भी पार्टी नहीं।
जी। जी। जी जी जी। वाजपेयी साहब क्या कहेंगे जिस तरह से अब ये मसला पूरा है, हमने देखा आज भारतीय जनता पार्टी बैठक भी कर रही थी और आगे की आपने निर्णय भी लिया है, किस तरह से एक समिति भी बना दी, कमेटी भी बना दी, पर अब जो सुप्रीम कोर्ट का एक ताज़ा निर्देश है, आदेश का है, इसको कल बैठक भी होगी, इसमें बैठक के बाद तमाम तरह की चीज़ें निर्वाचन आयोग की तरफ से आएगी। भारतीय जनता पार्टी का क्या कदम?
देखिए, बहुत अच्छी बात तो धनोपिया जी ने एकदम हाथ झटकारने चाहे, लेकिन झटकते नहीं, मैं बता देता हूँ हुआ क्या। चौबे जी गए, छब्बे जी होने और दुबे जी नहीं रह गए। मतलब कांग्रेस गई थी किसी और के लिए, हो कछु गया। और दूसरी बात सर, सु-, सुन तो लीजिए सर,
कांग्रेस नहीं, कांग्रेस नहीं,
जी जी जी।
सर वही आपने ओटन मोटन बोला, उसको मैंने थोड़ा सीधा कर दिया उसको।
कांग्रेस नहीं गई, मैं फिर आपको निवेदन
सर सुन तो लीजिए। अरे सर, क्या जाफर शरीफ कौन है, आपने निकाल दिया क्या कांग्रेस से? विवेक तनखा आपने निकाल दिया क्या कांग्रेस से?
एक है तो उसमें क्या है, पार्टी है वो।
सर सुन तो लीजिए, अरे सुन तो लीजिए, अरे सुन तो लीजिए महाराज, सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए। तो ये स्थिति कांग्रेस की हो गई। अच्छा, मजे की बात यह है, आप देखिए कि इन्होंने जाके पिछड़ा वर्ग को पूरा हटवा ही दिया, तो न केवल ये पंचायतों के विरोधी हो गए कांग्रेसी, इन्होंने वहां पर जाके पिछड़ा वर्ग के आरक्षण को ही समाप्त करा दिया। एक ये नई चीज हो गई। तो आप सोचिए कि कितनी बड़ी मात्रा में जो मध्य प्रदेश की चौवन परसेंट लगभग हम पिछड़ा वर्ग पॉपुलेशन बोलते हैं, आज के कांग्रेस के इस कृत्य की वजह से अब वो वंचित हो जाएगी आरक्षण की प्रोसेस से।
और ये एक बहुत, मैं समझता हूँ कि जैसा गुप्ता जी ने कहा ना कि ये जो रक्त है ये कांग्रेस के हाथों में लगा है साहब, ये कांग्रेस के नेताओं में हाथों में लगा है कि ज़बरदस्ती इन्होंने जाके ओबीसी आरक्षण की हत्या करा दी। तो मुझे लगता है ये बहुत गंभीर काम हुआ है, जबकि मूल मुद्दे में कोई रिलीफ नहीं है, ना परिसीमन में रिलीफ है, ना रोटेशन में रिलीफ है। बोलते थे स्टे कर दो, स्टे कर दो, रुकवा दो, रुकवा दो, सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, नहीं साहब स्टे स्टे कुछ नहीं होगा, चुनाव आयोग निर्णय लेगा कि क्या करना है। अब चुनाव आयोग कोई सा भी हो साहब, चुनाव आयोग या सरकारी लोग जो होते हैं वो तो संविधान से चलते ही हैं, वो तो नियम कानून की किताबें सामने रख के चलते हैं, ऐसे थोड़ा ना चलते हैं।
जी। हम्म।
बस सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई जिस प्रकार हमने महाराष्ट्र में, हम नहीं चाहते कि पंचायत चुनाव में ओबीसी के नाम पर आरक्षण हो, तो इसलिए जहां जहां ओबीसी लिखा है उसको आप सामान्य में परिवर्तित कर दीजिए और कानून से कराइए, नियम से कराइए। अब सुप्रीम कोर्ट ये थोड़ा ना कहेगा कि आप नियम से मत कराइए या कानून से मत कराइए, विधि सम्मत मत कराइए, और ना ही चुनाव आयोग ये कहेगा कि हम विधि सम्मत नहीं कर रहे हैं या हम कानून से नहीं कर रहे हैं। तो ये कुल मिला के बहुत बुरी स्थिति में कांग्रेस के नेता आ गए। इनसे ओबीसी आरक्षण की पंचायत व्यवस्था में इन्होंने हत्या करवा दी है प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, जो बहुत दुखद है।
लेकिन लेकिन डॉक्टर साहब जो टिप्पणी आज आई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, आपने भी देखा होगा, और बड़ी आ, उस टिप्पणी को यदि हम पढ़ें तो उसमें कुछ और भी गंभीरता भी दिखाई दे।
और ठीक है ना सैनी साहब, आप खूब पढ़िए, देखिए पढ़ने को खूब पढ़िए आप, सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे डिसीजन उसमें जजेस अपनी भावनाएं लिखते रहते हैं, तो वो लिखते रहे।
जी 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 जी
नतीजा क्या है? नतीजा तो यही है ना, उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा राज्य निर्वाचन आयोग पर हमको पूरा भरोसा है, संविधान का पालन करें, कानून का पालन करें। बस एक राइडर उनने डाल दिया, चूंकि वो निर्णय दे चुके हैं, बोले अब आप लोग आ ही गए हो, दरवाज़ा खटखटाया तो यहाँ से लेके जाओ कि आपके हाथों ओबीसी आरक्षण समाप्त।
जी।
तो ये विवेक तनखा जी को दे दिया। विवेक तनखा जी के दोनों हाथ जफर साहब के रंगे हुए, ओबीसी के वर्ग को अब आप जवाब दीजिएगा साहब कि एक तो आप पंचायतियों के विरोधी हो गए, प्रतिनिधियों के तो रोज जाते थे, सुप्रीम कोर्ट ने उसमें तो मना कर दिया, ओबीसी आरक्षण को अलग खत्म करवाया आप जाके।
जी चल जी। दिनेश जी, ये जो चीज़ें दिखाई दे रही, जैसे अब ये पॉलिटिकल भी हो गया, वैसे तो पूरा मसला ही वो है पंचायत चुनाव का, हम देख रहे हैं पहले कांग्रेस कहती रही, फिर बाद में अब जैसे धनोपिया साहब कह रहे हैं, कांग्रेस के तमाम लोग कहते रहे कांग्रेस को इससे कुछ नहीं लेना देना, लेकिन अब जहां जाकर चीज़ें फंस गई है, एक गेंद एक तो राज्य निर्वाचन आयोग के पाले में चलेगी, तो राज्य निर्वाचन आयोग को भी सोचना ही पड़ेगा कि इस पर क्या निर्णय लेता, नज़र उस पर रहेगी। पर अब जिस तरह से कांग्रेस के धनोपिया साहब कह रहे हैं, क्या ये माना जाए कि गए थे कहीं और कुछ और हो गया?
ये देखिए मनोज जी,
गए थे
जी
कांग्रेस कांग्रेस पार्टी क्या कहती है, भारतीय जनता
हरिभजन को।
जी हम्म
पार्टी क्या कहती है, उसको छोड़िए। एक पब्लिक परसेप्शन क्या होगा यदि आप जो चेहरे याचिकाकर्ता के रूप में हैं, जब कपिल सिब्बल राम जन्मभूमि के मुकदमे के खिलाफ में जब खड़े हुए थे तो क्या मैसेज गया था?
वकील हम्म
कांग्रेस के खिलाफ ही गया था ना वो संदेश।
जी जी
तो तो इसी तरह ये जो मामला था, मुझे लगता है कि कांग्रेस राजनीतिक तौर पर जो अपनी रणनीति में पंचायत चुनाव के लिए कोई चूक कर गई।
क्योंकि ये जो नया मुद्दा ऐड किया उन्होंने, सुप्रीम कोर्ट के का जो वर्डिक्ट है उसमें लिखा हुआ उन्होंने अपने उसमें कि अभी आगे भी उन्होंने याचिका अपने कुछ संशोधन करना है तो उसकी गुंजाइश भी छोड़ी हुई है कि आप अपनी मूल याचिका में जो और कुछ जोड़ना चाहें तो वो जोड़ लें। लेकिन अब डायरेक्शन अलग हो गया, वो परिसीमन केवल एक विषय नहीं बचा हुआ है।
हम्म।
जिस परिसीमन की के आधार पर आप चुनाव रद्द कराने की बात कर रहे थे या सरकार ने जो अध्यादेश जारी कर दिया था उसको निरस्त कराने की जो बात थी, अब इससे भी आगे बात चली गई। अब आप देखिए कि हम कहाँ खड़े हो गए, जो 27 परसेंट आरक्षण को लेकर जो राजनीति हो रही थी उस राजनीति के बाद हम अब आ गए हैं ये पंचायत चुनाव में जो आरक्षण समाप्त कर दिया ओबीसी का। तो ये इसका जो व्यापक असर है वो व्यापक असर मतलब आप इसको पूरे देश के हिसाब से देखिए कि ओबीसी में क्या मैसेज होगा और किस तरह का जो है स्टैंड आने वाले दिनों में हम कांग्रेस पार्टी का, का तो ठीक है जो अब वो डिफेंड करेगी कुछ भी करेगी, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी का मूव होगा, चाहे उत्तर प्रदेश का चुनाव भी है और भी चुनाव है, तो ये एक बड़े स्तर पर इस मामले में भारतीय जनता पार्टी भी एक जो है माइलेज लेने की कोशिश करेगी और जो माइलेज उसे कांग्रेस को मिलना था 27 परसेंट का, वो तो अब एक तरफ ही हो गया है।
जी। हम्म। जी धनोपिया जी, जैसा आप कह रहे हैं कि कांग्रेस को कुछ नहीं लेना देना, लेकिन जो सज्जन जिनकी आप बात कर रहे हैं, सैयद जफर साहब, वो आपके प्रवक्ता है, विवेक तनखा साहब आपके राज्यसभा सदस्य, हालांकि वो लायर भी हैं, बहुत बड़े लायर हैं और निश्चित रूप से बात रखते रहे, पहला तो है नहीं उनके लिए मुकदमा, लेकिन पार्टी से तो जुड़े हैं, और पार्टी से जुड़े हैं तो लोगों का नजरिया भी बदलेगा।
देखिए सैनी जी, आज की जो याचिका जिसमें निर्णय हुआ है उसमें सैयद जाफर कहीं पे नाम वाम नहीं है, वो उसके सरकार भी नहीं है ना वो पार्टी है।
जी। हम्म हम्म हम्म
बाइट तो उनकी आ रही सर, सुबह से शाम तक वो बोलते मैंने कराया अंबेडकर जी
आज का निर्णय की
सर जी
की।
बोलते रहे उनको तो टीआरपी बढ़ाना है, क्योंकि अपने आप को करना है कि मौका मिला है तो देख रहे हैं।
जी,
लेकिन मैंने
मतलब कांग्रेस में ये स्थिति हो गई है कि अब आपको आपके व्यक्ति के लिए जी जी
ये, ये आर्डर है मेरे पास रखा हुआ है, इसमें सैयद जाफर का नाम कहीं पर नहीं है।
जी
अरे तो बाइट हटवाओ साहब फिर, तो कमलनाथ जी के बाजू में खड़े हैं इनके कैप्शन में।
सैयद जाफर के केस में कोई निर्णय नहीं हुआ है, ये अलग से कोई पिटीशन लगी थी। मैं वही आपसे कह रहा हूँ कि इसका आप सैयद जाफर को कांग्रेस पार्टी मानकर आप कर रहे हैं, तो ये सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को लाभ पहुंचाने के अलावा और कुछ नहीं है। सैयद जाफर निजी तौर पे गए होंगे और वो उनकी पेशी सत्रह जनवरी को लगी हुई है।
जी,
आज के मामले में उनका कोई सहयोग ही नहीं है, कोई रोल ही नहीं है। आज कुछ और निर्णय है। आज इस
मतलब अब एक नया निर्णय भी होगा कि कांग्रेस से उनको कहीं और रास्ता दिखाया जाए, मतलब माफ करिएगा वो।
पता नहीं वो कि किस तरह के व्यक्ति है वो जाने, उनको काम जाने, तो प्रदेश अध्यक्ष महोदय का निर्णय है वो जाने। मैं तो ये जानता हूँ अनावश्यक कांग्रेस को बदनाम करने का जो लगातार उन्होंने षड्यंत्र किया है, अच्छी बात नहीं है।
जी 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 जी
कांग्रेस पार्टी ने कभी पहले दिन भी आदरणीय कमलनाथ जी ने साफ कहा था, हम चुनाव में जाएंगे, हम न्यायालय नहीं जाएंगे, हम जनता के न्यायालय में जाएंगे, वहां अपना वो करेंगे। कांग्रेस पार्टी ने साफ कहा था कि चुनाव का कार्यक्रम घोषित हुआ है, मतदाता सूची नहीं है, परिसीमन नहीं है, आरक्षण नहीं है, नए मतदाताओं का अवसर नहीं है, ये सारी जो गलतियों के बाद चुनाव हो रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है। इसका विरोध हमने किया था। हमने ये कहा था जो लोग कोर्ट जा,
सर ये जो ओबीसी आरक्षण की हत्या हो गई है इनके जाने से, इस पर आपके क्या विचार हैं?
मैं वही आपको नया डेवलपमेंट हुआ है, भारतीय जनता पार्टी खुश हो रही है।
जी
अरे ओबीसी के लोग तो भारतीय जनता पार्टी के समर्पित ही होंगे, ऐसा तो नहीं है कि ओबीसी के
सर आपने इनकी हत्या क्यों करवा दी आरक्षण की?
हमने कोई हत्या नहीं कराई, हमने कोई हत्या नहीं की।
ओबीसी
माननीय न्यायालय ने क्या निर्णय दिया है उसे समझने के लिए बहुत कुछ चाहिए।
यही दो तो
नहीं नहीं, आ, आप धनोपिया साहब, आप आपके पास कॉपी रखी, समझा दीजिए, समझ लेते।
मैं बोलता हूँ आपसे, इस कॉपी में लिखा हुआ है कि महाराष्ट्र के साथ आपको क्लीन कर दिया है, तो महाराष्ट्र के साथ क्लब करने का मुद्दा कब हुआ?
हम्म।
कब करा था?
जब विवेक तनखा और जाफ़र साहब गए,
किसने पिटीशन लगाई? कौन सी पिटीशन में दायर हुआ?
भाई विवेक तनखा और जाफ़र साहब खड़े हुए तो उनने बोला आ जाओ भाई हम तुम्हारे हाथों करवा देते हैं काम।
जाफ़र साहब होंगे अपनी जगह पर, जाफ़र साहब का कांग्रेस पार्टी नहीं है। जाफ़र साहब वो कांग्रेस समर्थित हैं, कांग्रेस पार्टी के मेंबर हो सकते हैं, पदाधिकारी हो सकते हैं, लेकिन कांग्रेस नहीं है वो, इसी नहीं है।
तो सुबह से आंख में आंसू लेके बोल रहे हैं सर, सर हर टीवी पे बोल रहे हैं सर वो।
और आज तनखा साहब का, तो तनखा साहब ने शिवराज जी का केस भी लड़ा था डंफर का, याद है?
सर
नहीं, अब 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 ये धनोपिया साहब ये बता दी जी,
तनखा साहब ने तो तनखा साहब ने तो दुर्गा केस भी लड़ा था, याद है? वो तो वकील है, प्रोफेशनल वकील है।
चलिए हम हमने मान लिया, हमने मान लिया ये तो खैर आप आप लोग अब आप दोनों बीजेपी कांग्रेस जी
कहना कि कांग्रेस ने किया, ये अच्छी बात नहीं है ना।
सर चलिए मैं एक अच्छा सवाल आपसे पूछ
शिवराज सिंह
सर सर क, क, क,
लेता हूं मनोज जी की तरफ से, ओबीसी आरक्षण को लेकर कांग्रेस पार्टी उसके पक्ष में या नहीं है?
कांग्रेस पार्टी इस बात से दुखी है कि ओबीसी का जो आरक्षण समाप्त हुआ है, निश्चित रूप से ओबीसी के साथ अन्याय होता है।
तो इसकी इसकी
नहीं
यहाँ पर दुख
इसका इसकी सजा किसको मिलनी चाहिए?
नहीं धनोपिया जी अगला आप आपका कदम अब क्या होगा, मतलब क्या कांग्रेस कहां जाए?
इसकी सजा किसको मिलना चाहिए ये जो ओबीसी आरक्षण की हत्या हुई है?
नहीं, देखिए अभी तो आज पूरी वो होगी, समीक्षा होगी, और आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ जी इन सब बातों के लिए सक्षम है, वो जो आगे दिशा निर्देश देंगे कार्रवाई करेंगे, उस पर आगे देखेंगे।
करिए साहब।
हम तो चुनाव के लिए पहले भी बोल रहे थे, हाँ, अगर चुनाव रुक जाता है तो माना जाएगा साथ जाफ़र साहब जो कह रहे हैं ना बड़ा बहुत बड़ा काम हो गया, ये हो गया, आज चुनाव तो रुक नहीं रहा है। आपको आश्चर्य होगा
चल चलिए जी।
सर दोनों के हाथ रंग हैं ओबीसी आरक्षण की हत्या से, उस रक्त से।
तो जिला पंचायत अध्यक्षों का आरक्षण होना था, जो चौदह को होना था, अठारह कर दिया, अठारह को भी नहीं कर रहे। क्या बात
धनोपिया साहब, मोदी जी शिवराज जी ओबीसी को आरक्षण दे रहे हैं और कांग्रेस कोर्ट में जा जाके खत्म करा रही है।
कानून का, कानून की नहीं नहीं तो
आयोग की मंशा क्या है? चुनाव आयोग ने चौदह तारीख को कहा जिला पंचायत अध्यक्षों का
सर कांग्रेस
जी नहीं
आरक्षण होगा, नहीं
ओबीसी आरक्षण खत्म क्यों करा रही है
नहीं लेकिन डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब क्या आप अब क्या आप अब इसी को मुद्दा बना लें?
नहीं होगा।
सर? क्यों नहीं है भाई? ये कांग्रेस ही जा जाके ओबीसी आरक्षण खत्म करवा दिया, हत्या करवा दी इन्होंने। अब ओबीसी को क्या जवाब देंगे बताइए भाई? मोदी जी शिवराज जी पार्लियामेंट में लाके, विधानसभा में लाके ऑर्डिनेंस जारी करा करा के ओबीसी को आगे लाना चाहते हैं।
कांग्रेस का कोई रोल नहीं। आप कोर्ट की आलोचना करिए चाहे तो कोर्ट की आलोचना आप आलोचना कर सकते हो, मैं नहीं सकता हूँ कि कांग्रेस पार्टी की होगी।
प्रदेश में चौवन परसेंट ओबीसी वर्ग है और ये अदालत जा जाके उसको खत्म करा देते हैं और ये आके बोलते हैं नहीं साहब जाफर तो कांग्रेस का नहीं, तनखा साहब कांग्रेस के नहीं।
कांग्रेस पार्टी आप एक भी पिटीशन दिखा दीजिए,
चलिए
ये क्या होता है भाई?
कांग्रेस पार्टी की एक भी पिटीशन दिखा दीजिए डॉक्टर साहब, कोई नहीं कहीं
ये क्या होता है? आप पीठ में छुरा भोंक रहे हैं ओबीसी वर्ग के,
नहीं नहीं ठीक
पर
ओबीसी वर्ग के पीठ में छुरा भोंका जा रहा है कांग्रेस द्वारा।
जी
सब समझते हैं भारतीय पार्टी का षड्यंत्र है ये, भारतीय पार्टी
अच्छा, विवेक तनखा जी भारतीय जनता पार्टी की ओर से खड़े हो गए जाके। सैयद जाफर साहब सुबह से आंसू लेके टीवी पे आ जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी की ओर से आ रहे हैं।
षड्यंत्र है, भाजपा
तो सर
ये सारा का सारा प्रायोजित कार्यक्रम है भाजपा का
ओबीसी आरक्षण की आज हत्या हो गई सुप्रीम कोर्ट में, तो आप बताइए ये कैसे हो गई?
धनोपिया जी धनोपिया जी चलिए सर, समय इजाजत नहीं दे
भी हितैषी नहीं थी, आज भी हितैषी नहीं है।
हम तो कहीं नहीं गए साहब,
आप खुश हो रहे हो, दुखी होना चाहिए आपको कि
सम
बड़े निर्दोष हैं साहब, हत्या भी करते हैं और
ओबीसी का आरक्षण होता है। आप
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मेहमानों को मेरे साथ जुड़े।
हाथ मुंह पहुंच के बैठ जाते हैं।
आप धनोपिया साहब जी, धनोपिया जी मेरे साथ जुड़े, डॉक्टर साहब मेरे साथ जुड़े और साथ ही दिनेश गुप्ता सर।
नहीं है, आप खुश हो रहे हैं, आपको राजनीतिक अवसर मिल।
लेकिन मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर अब गेंद राज्य निर्वाचन आयोग के पाले में है। बात आरक्षण की हो रही थी, परिसीमन की हो रही थी, लेकिन बात अब ओबीसी की होगी, क्योंकि ओबी ओबीसी आरक्षण को लेकर पहले से चर्चा चलती रही। ये मसला हाई कोर्ट में भी पहुंचा था, पर अब कोर्ट के ताज़ा निर्देश के बाद राज्य निर्वाचन आयोग क्या करता है, नजरें इस पर रहेगी। इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, बने रहिए Bansal News पर। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा में भूपेश मॉडल के तीन साल। नमस्कार।